समाज के भी कोई कानून होते हैं, जैसे ब्राह्मन परिवार में इसरीय कानून सर्वो पर हैं, तो क्या ब्राह्मन जो इसरीय कानूनों को मानने वाले हैं, वो समाज के कानूनों को ठुकराते हैं, जो समाज के अच्छे अच्छे कानून हैं उनको ठुकराते नहीं, नहीं तो वो अपना समाज बनाते हैं, यह ब्राह्मन समाज अपना अलग है, यह दुनिया से मिलता जुलता है, अलग है, और जो देश का कानून है, उस कानून के मुताबिक भी चलते हैं, यह उसके विरोधी बन करके रहते हैं, उस कानून के मुताबिक भी चलते हैं, हमें समाज के अनकूल भी चलना है, राजी के अनकूल भी चलना है, और दोनों के अनकूल चलते चलते हैं, इस वर यह कानून में भी बन करके रहना है,